आज आपसे एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो दिखने में तो सुंदर है ही, टेस्ट में और भी लाजवाब। ये रेसिपी आज तक आपने रेस्टोरेंट में ही जाके खाई होगी, बट घर पे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। देखते ही डेफिनेटली ट्राई करने वाली हूँ, पूरी डिटेल वीडियो आपसे शेयर कर रही हूँ। Let's start. Hello friends, welcome back to my channel. Restaurant में जाके अब नहीं खाओगे, जब घर पे बनाओगे ये बहुत ही बढ़िया Ravioli. आधा कप यहाँ मैदा ले लिया है और आधा कप आपको सूजी लेनी है, बारीक वाली सूजी ही आपको लेनी है। नमक डाल दे स्वाद अनुसार और क्या, बस इसका डो लगाना है। बट याद ये रखना है कि गर्म पानी से ही इसका आटा लगाना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आप चम्मच से मिक्स करें और बाद में आप इसे गूंथ लें। सेमी सॉफ्ट हमें आटा लगाना है तो अच्छी तरह से मसल के इसका आटा लगा दें और इसे कवर करके 30 मिनट्स के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये सेट हो जाए। यहाँ एक पैन ले लिया है, इसमें दो बड़े चम्मच बटर ऐड कर लेंगे और दो बड़े चम्मच कटे हुए गार्लिक और एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करके इसे रोस्ट कर लेते हैं। सौटे करेंगे जब तक कि आपको खुशबू ना आने लगे। फिर इसमें ऐड करेंगे एक प्याज कटा हुआ और इसे पकाएंगे जब तक कि ये हल्का ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। ये देखिए एकदम बढ़िया। अब इसमें डालेंगे दो बड़े कप भर के Spinach. हम बनाने जा रहे हैं पालक Ravioli. बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। दो कप पालक डालने के बाद इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। फ्लेम यहाँ आपको लो ही रखना है फ्रेंड्स। और अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और ये जो सारा पानी छूटा है पालक का वो ड्राई होने तक हमें इसे पकाना है। तो देखिए ये ड्राई हो चुका है, इसी टाइप की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। दो से तीन मिनट में ये हो जाता है। गैस को ऑफ कर लेंगे, इसे ठंडा होने देते हैं। ये अब कम्प्लीटली ठंडा हो चुका है। अब इसमें डालेंगे 200 ग्राम के करीब क्रम्बल्ड पनीर, दो चीज़ क्यूब्स मैंने इसमें ऐड किए हैं। इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स एंड ऑरिगेनो एक एक चम्मच और फ्रेश हम पेपर डालेंगे। पेपर पाउडर आप फ्रेश कूट के डालिएगा, उसका स्वाद ही अलग आएगा और इसे मिक्स कर लेंगे। नमक हमने पालक में डाला था तो आप टेस्ट करके इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हमारी जो Ravioli की स्टफिंग है वो रेडी है। यहाँ थर्टी मिनट्स हो चुके हैं और डो भी एकदम परफेक्ट तरीके से रेस्ट हो चुका है। चलिए इसे एक बार नीट कर लेते हैं और एक बड़ा सा पेड़ा ले लेते हैं। अब मैं यहाँ डायरेक्टली किचन काउंटर पे ही डस्ट करूँगी आटा और इसको रोल करेंगे। यहाँ रोल के टाइम पे आपको एक ध्यान देना है कि इसको मोटा या मीडियम नहीं बेलना है, आपको हल्का पतला इसको बेलना होगा। ये देखिए मोटा रखेंगे तो इसको कुक होने में ज़्यादा टाइम लगेगा और क्रैक भी हो सकते हैं। अब कटोरी ले ले, ग्लास ले ले या जिस साइज़ के आपको Ravioli बनानी है उस हिसाब से आप ले ले। अगर कटर है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ गोल गोल ये शीट्स को कट कर लिया है। ये देखिए इतने पतले आपको इसको रोल करना है और मैंने यहाँ थोड़ी बड़ी साइज़ ही रखी है, आप चाहे तो छोटे छोटे भी Ravioli बना सकते हैं। स्टफिंग हमारी रेडी है। एक कटोरी में मैंने पानी ले लिया है इसे सील करने के लिए। तो साइड में थोड़ा सा पानी लगाएँगे और स्टफिंग को इस तरह से आप चम्मच की हेल्प से इसके अंदर रखेंगे और आप स्टिक कर ले दोनों एजेस को। ये देखिए, जैसे हम गुजिया बनाते हैं, बस उसी तरह से आपको इसको बनाना है, बस इसको डिज़ाइन देने का तरीका थोड़ा सा अलग है। अच्छी तरह से प्रेस करें, पानी ज़रूर लगाएँ ताकि हमारी जो Ravioli है वो खुले नहीं। तो पानी लगाएँ, इस तरह से एक साइड से पिंच भी कर सकते हैं आप और स्टफिंग को आप भर भर के डालें इसमें। बिल्कुल फटनेगी नहीं फ्रेंड्स, अगर आपने परफेक्ट यही माप से इसका आटा लगाया होगा और अच्छी तरह से आपको सील करना है। अब फॉक से आप इस तरह से सील कर ले, इसे सील भी हो जाएगी और एक डिज़ाइन भी आ जाएगा। आप चाहे तो डायरेक्टली इसी तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं एक और पैटर्न यहाँ बना रही हूँ। वो बोलते हैं ना, पहले लोग आँखों से खाते हैं और फिर मुँह तक लेके जाते हैं, तो प्रेजेंटेबल होना बहुत ज़रूरी है। हमारी कोई भी रेसिपी जब भी आप बनाते हैं उसको प्रेजेंट अच्छी तरह से करें ताकि लोगों का खाने का मन हो। तो सही बात बोली या नहीं ज़रूर कमेंट करिएगा। और देखिए फटाफट से हमारी ये जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो चुकी है, लग रही है एकदम सुंदर। तो इसी तरह से आप सारे Ravioli बना लें। यहाँ लगभग मेरे 20 मीडियम साइज़ के Ravioli बन के रेडी है फ्रेंड्स। और अब चलिए, मैंने यहाँ कढ़ाई में ऑलरेडी पानी गर्म करने रख दिया है। सुपर हॉट बॉइलिंग वाटर चाहिए, तब आप इसमें डालें Ravioli. ठंडे पानी में बिल्कुल ना डालें, अदरवाइज़ ज़्यादा टाइम लेगा और आपकी Ravioli कड़क बन जाएगी। तो इस बात का ध्यान दें। फ्लेम आपको हाई रखना है और हाई फ्लेम पे सिर्फ और सिर्फ चार मिनट के लिए आपको इसको बॉईल करना है। टाइमर ज़रूर लगा दें, ओवर कुक करेंगे तो भी ये कड़क बन जाएँगे फ्रेंड्स, तो इस बात का ज़रूर ध्यान दें। ये ट्रांसपेरेंट होने लगेंगे, आपको दिखने लगेगा इसकी शीट्स। ये देखिए इस तरह से जब ट्रांसपेरेंट हो जाए तब आप इसको निकाल लें। तो मैं यहाँ आप गैस को ऑफ कर लेती हूँ और ये जो Ravioli है ये हो चुकी है फ्रेंड्स चार मिनट में। इसे हम स्ट्रेन कर लेते हैं ताकि एक्सेस पानी जो है वो सारा निकल जाए और इसे थोड़ा सा ठंडा भी होने देते हैं। चलिए इस Ravioli को थोड़ा सा हम सौटे कर लेंगे। तो एक बड़ा चम्मच बटर ले लेंगे, इसमें चिली फ्लेक्स और फ्रेश धनिया ऐड कर लेंगे और अब इसमें हम सौटे करेंगे हमारे ये रवियोलीज जो ठंडे हो चुके हैं। देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट ये दिख रहे हैं अंदर पालक और पनीर की स्टफिंग। इसको सौटे करना कम्प्लीटली ऑप्शन है, बट ये अच्छा लगता है फ्रेंड्स, आप इसे ऐसे भी एंजॉय कर सकते हैं। तो ये सौटे हो चुके हैं। अब चलिए बनाते हैं इसके लिए एक बढ़िया सा सॉस। एक चम्मच बटर ले लेंगे, बटर को अच्छी तरह से मेल्ट होने देते हैं। अब इसमें डालेंगे फ्रेंड्स हम दो चम्मच के करीब मैदा। मैदे के बदले आप गेहूँ का आटा या ओट्स का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, कच्चापन निकल जाना चाहिए, अच्छी खुशबू आने तक आप इसको रोस्ट करें। अब इसमें डालेंगे एक कप भर के दूध। दूध गर्म लेना और बैचेस में डालना ताकि इसमें लम्स ना पड़े और अच्छी तरह से हमारा जो वाइट सॉस है वो बन जाए। ये देखिए गाढ़ा होने लग गया है, तब मैंने यहाँ पूरा दूध ऐड कर लिया है। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए अच्छे बॉयल्स आना शुरू हो चुके हैं।
अब इसमें मैं डालूंगी पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस घर पे कैसे बनाना है ऑलरेडी मैंने शेयर किया था, ज़रूर चेकआउट करें वीडियो। चार से पाँच बड़े चम्मच आप पिज़्ज़ा सॉस डालें और इसे मिक्स कर लें। अब इसे और चीज़ी एंड क्रीमी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चीज़ स्लाइस। आप चीज़ क्यूब्स या प्रोसेस चीज़ भी ऐड कर सकते हैं और इसे मिक्स कर लेंगे। अब स्वाद अनुसार आप नमक डालें, क्योंकि पिज़्ज़ा सॉस में भी होता है, चीज़ में भी नमक होता है, तो स्वाद अनुसार आप डालें और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल के अब इसे पकाएं। अगर आपको लग रहा है थिक हो रहा है तो आप थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं और टेस्ट बैलेंस करने के लिए आधा चम्मच शुगर ज़रूर डालें इस सॉस में। और ये देखिए हमारा जो सॉस है वो रेडी है Ravioli के साथ सर्व करने के लिए। इसे आप दो तरीके से सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स, या तो आप Ravioli को डायरेक्टली सॉस में डिप करके सर्व करें या मेरी तरह सर्व करें, पहले सॉस डालें और ऊपर से Ravioli को प्लेस करें। ये जो Ravioli है एक हफ्ते तक इसे स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में, जब चाहे सॉस के साथ एंजॉय करें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर बताइएगा। रेस्टोरेंट स्टाइल ये डिश एक बार तो ट्राई करिए, कोई भी पार्टीज़ के लिए ये परफेक्ट रेसिपी है। चलिए मैं तो जा रही हूँ इसे गर्मा गर्म एंजॉय करने, आप भी बनाएं और एंजॉय करें। तब तक like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.